जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के समक्ष 5 दिसंबर 2023 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। मैं आपको बतलाऊंगा कि 5 दिसंबर 2023 का दिन आपका कैसा रहने वाला है, लकी रंग क्या होगा और लकी अंक क्या होगा और आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी होंगी और क्या-क्या उपाय, ये उपाय मतलब वो करने होंगे। तो इसलिए वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। एक दिन पहले जान लेने से आपके लिए अगले दिन की योजना स्पष्ट तौर पर बनाने की रणनीति रहती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। देखिए मित्रों, आज 5 दिसंबर को चंद्रमा अष्टम में रहने वाला है और जैसा कि मैंने कल ही बता दिया था कि अष्टम का चंद्रमा अच्छा नहीं माना जाता है, तो आज आप खुद को मानसिक तौर पे अशांत और कमज़ोर महसूस करेंगे। आज आपके अंदर का आत्मविश्वास भी आपको काफ़ी कमज़ोर दिखाई देगा, कमज़ोर महसूस होगा। घरेलू तौर पर आपको आज सपोर्ट नहीं मिलने वाला है और जीवन साथी से किसी भी छोटी-मोटी बात को लेकर के मनमुटाव यहाँ पर देखा जा सकता है। यहाँ एक तरफ जहाँ आपके फैमिली के साथ आपकी एकता नहीं बनेगी, फैमिली के साथ किसी छोटी-मोटी बात पर तू तू मैं मैं हो सकती है, वहीं बिजनेस पार्ट सॉरी अपने जीवन साथी के साथ भी ऐसी ही स्थिति देखने में आ सकती है। तो यहाँ पर आपको अपने रिश्तों को लेकर के संभाल करके चलना होगा। स्वास्थ्य के मामले में ख़ास तौर पर यंग हो या बुजुर्ग हो, ब्रोंकाइटिस का मामला हो, अगर आपको ब्रोंकाइटिस हो, बीपी की प्रॉब्लम हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, किडनी की प्रॉब्लम हो, इससे थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी हो सकती है। अगर हाल ही में कोई सर्जरी हुई है, ऑपरेशन हुआ है, तो उससे भी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। हड्डियों से संबंधित परेशानी भी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इनकम में आज कुछ विशेष चीज़ देखने को नहीं मिलेगी, इनकम आज अच्छी नहीं रहेगी। वहीं व्यापारी वर्ग, व्यापारी वर्ग ये सोचेगा कि मैं बिजनेस संभालूं या अपना परिवार संभालूं, क्योंकि व्यापारी वर्ग को भी आज बिजनेस में कोई बड़ा मुनाफा हाथ लगने नहीं वाला है। तो ऐसे में व्यापारी वर्ग भी निराशा में, हताशा में आ सकता है और इस कारण से उसकी निराशा का प्रभाव उसके परिवार पर भी आ सकता है और इस कारण से ये परिवार में भी एनवायरनमेंट अच्छा नहीं बन सकता है। ऐसी स्थिति में आपको क्या उपाय करना चाहिए? ऐसी स्थिति में आपको घर पर माँ दुर्गा की फ़ोटो को धूप और घी का दीपक दिखा करके दुर्गा चालीसा का तीन बार पाठ करना चाहिए और फिर दुर्गा चालीसा का तीन बार पाठ करने के बाद ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप संपन्न कर लेना चाहिए। ये शिव शक्ति की सम्मिलित उपासना हो गई। इससे आपका दिन स्ट्रांगली जाएगा। लकी रंग है सफ़ेद और लकी अंक है नंबर सात। तो ये रहा aaj ka rashifal मित्रों। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो चलता हूँ मित्रों, जय शिव शंकर।